हालेलुया प्रोभु का धिन्यवाद करते हैं आज के संदर समय के लिए जो प्रोभु ने दिया संसार का बैर प्रमेशर का वचन यह उनारेची सुस्रमाचार पंद्रा दिया है उसकी अठार्मी आयत लिखा है यदि संसार तुम से बैर रखता है तो तुम जानते हो कि उसने तुम से पहले मुझसे बैर रखता तो मेरे प्यारे भाईो बैनो यदि संसार हम लोगों से हम मसी भाई बैनों से मसीहत से बैर रख रहा है तो आप हमीचा एक बात याद रखें जब यिश्य मसी मनुश्य का रूप धाण करके इस संसार में आया तो यिश्य मसी से समने प्रेमनी करा संसार ने प्रेमनी करा प्रंतु संसार ने यिश्य मसी से बैर रखा और यहां तक बैर रखा भी मनुश्य के पुत्र को सुली पर चड़ा दिया उस क्रूज पर गुर्टिफाई कर दिया क्यों? क्योंकि संसार ने उससे बैर किया प्रेम नहीं किया और जिसने प्रेम किया वो कहा है? प्रभु का वचन अगर हम देखे तो यहां लिखा है यदि तुम संसार के होते तो संसार अपनों से प्रेम रखता हूँ यदि तुम संसार के होते यानि कि अगर हम संसार के हैं तो ही संसार हम से प्रेम करेगा यदि हम मसी के हैं तो मसी हम से प्रेम करेगा और संसार हम से बैर करेगा तो हमेशे याद रखे हम संसार के नहीं हैं इसलिए संसार हमसे ब्यार रखता है हम दूसरी दुनिया के हैं क्योंकि प्रभ येश्य मसी दूसरी दुनिया में ले जाने के लिए हमें आया और वो है स्वर्ग अनंत जीवन प्रभु का धन्यवाद सभी को जैंसी कि